दोस्तों आज हम सबसे पहले Android Development Toolkit डाउनलोड करेंगे और उसके बाद हम Java Development Kit डाउनलोड करेंगे और बाकि जो requirements वगर रहोंगी वो हम देखेंगे कि हमने अपना working environment किस तरह सेट करना है Android Development के लिए तो सबसे पहले हम Google में आके Android Development Kit डाउनलोड Android Development Kit पर हम आजाते हैं तो यह हमारे पास जो है latest Android Development Kit आगी है और यह जी क्या है यह इसके अंदर ही सारा कुछ आमें अविलिबल हो जाता है इसके लिए हम देख सकते हैं कि system requirements के है system requirements अगर हम Windows operating system कर रहे हैं तो 32 यह 64 भी होना चाहिए और Windows XP को भी यह support कर रहा है और XP के सब्सक्राइब लीनिक्स अगर और system X को भी गार है और उसके लावा जो है हमें JDK 6 minimum required है और यह JRE नहीं JDK complete हमें चाहिए और JRE एक subset होता है JDK का यह नहीं कि सब माजूल होता है JDK का Java Run Time Environment JDK Java Development Kit का और इसके बाद हम sizes बगरा देख लेते हैं तो सबसे पहले जो है address हम आके अपना operating system कर देख लेते हैं जब हमारे पास यह 64 bit operating system है और इसके इलावा जी हम किया करते हैं परिकिंग पेरिंग में हम चेक कर सकते हैं कि OS JDK और Eclipse हमें कौन सा चाहिए इस पर अगर हम यहाँ पर आपके चेक करें तो यह हम बता रहे हैं मजीद अगर हम देखें तो यह पेर्ट है 32 bit operating system है तो JDK भी 32 bit और Eclipse भी 32 bit है लेकिन अगर जी है 64 bit operating system तो यह 64 bit हमें चाहिए और 64 bit के साथ 32 bit भी चाल सकते हैं लेकिन हम यह 64 bit यह वाला करेंगे और इसमें हमें क्या चाहिए operating system 64 bit है एक हमें JDK 64 bit चाहिए और Eclipse 64 bit चाहिए तो यहां से हम 64 bit का करेंगे यह और उसके बाद जो है यह हमें चेक्स हम इंटेग्रेटिज बता देगा और यह हमारा file size आ जाएगा तो हम क्या करते हैं इसको हम run देते हैं और इसको हम new tab में open कर हम पूछ तो है कि उसको हम क्या क्रड़ते हैं और इस इस हम क्लिक कर देते है लांग से घ्रिमेंट में यह हम पूछ रहा है जो चीजें यह हमें provide कर रहा है तो इसको अम bundle में यूज कर सकते हैं यूजर नहीं कर सकते हैं, पूरा as-it-is module को हम यूज कर सकते हैं, दूसरा इसके बाद यूजर राइट्स को किसी टाइम भी वो कर सकते हैं, third party के जो हैं, वो कर सकते हैं, खतम कर सकते हैं, आपने terminate कर सकते हैं, license agreement, और ये हो गए ये नजीद आप इसके भर में पड़ सकते है तो यह एग्री कर लेते हैं और 64 बेट है हमारा तो 64 बेट हम डाउन्लोड कर लेता है एड कर देते हैं नमबर पहले से एक डाउन्लोड कर ने किया हुआ है ओके तो यह हमारा जो है यह size बता रहा है और यह downloading हो रही है कर देते हैं इसका minimize कर देते हैं यह हो गया है उसके बाद हमें jdk चाहिए jdk6 चाहिए jdk6 प्रेकल में हम आ जाते हैं इसमें अगर आ जाएं तो यह license agreement है इसको हम देख लेते हैं license agreement में यह है कि design development और टेस्टिंग हमें अलाव है यह यहां पर जो है design development testing हमें अलाव है दूसरा जो है bundles हमें अलाव है इसको individual नहीं यूज़ कर सकते हैं functionality of software है और इसके बाद यह है unmodified हो सकते है modified है वागए इसको नहीं कर सकते है remove या alter नहीं कर सकते notices वगर को और इसके इलावा जो है कि अगर और एकल की वज़े से हमारी वज़े से जो हम application development कर रहे हैं और इसमें और एकल का software यूज़ कर रहे हैं और इसकी company में कोई blame आता है तो उसका कर रहा कुछ वहां हमने pay करना होगा accept करते हैं फिर उसके बाद जो है windows 64 bit है तो यह download हम कर लेते हैं यह चीज़ें हमें download होगी है download में अगर हम आज़ें programs में आज़ें यह पड़ी हुई है यह पड़ी हुई है और इसके लावा अगर हम compressed में आज़ें तो यह हमारे पड़ी टे पड़ी हुई है एंडर development toolkit लेकिन इसको हम देखना है कि अब इसका पहले हम इसका size से कर लेके top 20 sizes का exact वही है आपको बहुत शुक्रिया